हलो दोस्तो महिस्ट्री नोट्स में आपका स्वागत है और अगर आप इस पेज़ पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दे ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट्स आपको मिलती रहें तो दोस्तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो है पूरू मद्धेकाल में क्रिशी विवस्था के विस्तारव समाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाओं का परिक्षण कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं राजकिये भूमी अनुदान मध्य युगिन भारती अत्यास के परमुक्षरोत रहें 600-1290 के बीच शास्कों के द्वारा ब्रामणों को दिये जाने वाले अनुदानों में अत्यादिक बढ़ोतरी हुई ब्रामणों के द्वारा भूमी पर नियंत्रण महत्वपून रूप से विस्तरित हुआ भूमी पर ब्रामणों के बढ़ते नियंत्रण के फलसुरू पूर्व मध्य युगिन दक्षिन भारत में समाजिक विवस्था में परिवर्तन आया अतिकांच इतियासकारों ने पूर्व मध्य युग को क्रिशी विस्तार के एक महत्वपून काल के रूप में देखा है इस परकिर्या में भूमी अनुदान के महत्व को इतियासकारों ने सिविकार किया है ब्रह्म देयो ब्रहमडों को अनुदान में दी जाने वाली भूमी ब्रह्म देयो की स्थापना से ग्रामिट समुदाय के विभिन घटकों पर जैसे क्रिश को बटईदारों अथवा भूमी हिन क्रिशी मस्दूरों पर परवाव पड़ा तो दोस्तों इस काल के दोरान शास को दोरा ब्रहमडों को दी जाने वाली भूमी में जो है बढ़ोतरी हुई और दी जाने वाली भूमी पर उस ब्रहमड का पूरा अधिकार हो जाता था जिसके बाद हुआ उस भूमी से राज़त सो वसूल करता था और किशानों का सोसन करता था और साथी साथ इसी समय के दोरान क्रिशी में भी विस्तार देखने को मिलता है तो आईए पहले समाजिक परिवर्तन की बात करते हैं ब्रामणों को दिये जाने वाले भूमी अनुदानों से राजनीतिक विकेंदरी करण हुआ भूमी अनुदानों से भूमी पर विशेशा दिकारों का अस्तांतर्ण हो रहा था राज्य के अधिकारी या उनके सैनिक ब्रम दे अनुदानों में अस्तशेप नहीं कर सकते थे इससे इस बात का पता चलता है कि ग्रामीड समुदाय में ब्रामडों के पास विशेशा धिकार अस्तांत्रित हो गया था ब्रामणों को अपरादिक कर्मों के अधार पर आर्थिक दंड वसूलने का अधिकार था तता इनी अपरादों के आरोपी होने पर इने दंड से मुक्ति पाने का अधिकार प्राप्त था ब्रामण अनुदान प्राप्त करताओं ने ग्रामीर समुदायों को अधिनस्त बनाया और उनका शोशन किया क्रिशी संबंदों में नवीन ततों का परवेश हुआ बाहर से क्रिशी मस्दूरों से कारे कराने का प्रचलन सुरू हुआ ब्रामण अपनी इस भूमी पर किसानों से खेती करवाते और उनसे राजासो वसूल करते और जो भूमी अनुदान में दी जाती थी उस भूमी पर आने वाले संसादन, विरिक्ष, जंगल वो सब जो है ब्रामणों के अधिन हो जाता था ग्रामेड इस्तर पर ब्रामण और ग्रामेड समू के बीच वर्चस्व और अधिनस्तिता का संबंद स्थापित हो चुका था राजी के शोषण की अपेक्षा ब्रामण वर्च का शोषण आम क्रिशकों को अधिक परभावित कर रहा था ग्रामेड इस्तर पर समाजिक और आर्थिक विभाजन गर आते जा रहे थे बढ़ते हुए ग्रामिड विभाजन की वज़ा से समाजिक आर्थिक संगर्ज की संभावना भी बढ़ने लगी इस पर क्रिया के अंतरगत जनजातियों का क्रिश के विवम जाती के रूप में रूपांतरण हो रहा था भूमी अनुदान ने ग्रामिड छेतरों में ब्रामडों के एक वर्की स्थिती को काफी मजबूत कर दिया जनजातिय समुदाय के लोगों ने क्रिशी कारे में अपना सायोग देना शुरू कर दिया कई जनजातियां अब जाती विवस्ता के दायरे में आ गए जैसे भूमी से जुड़े किर्यकलापों में बड़े पैमाने पर लेका कारू के आवशकता पड़ रही थी और इस परकार इनसे जुड़ा कायस्त समुदाय एक जाती के रूप में रुपांत्रित हो गया तो दोस्तो ग्रामेर छेतरों में ब्रामणों के हाथ में विशिशादिकार आ जाने के बाद सामाजिक और आर्थिक विवाजन जो है बढ़ने लगा और भूमी अनुदान बहुत बड़ी मात्रा में दिया जा रहा था इसलिए उसका लेखा जोका रखने के लिए कायस्त समुदाय भी जाती में रुपांत्रित हो गए जो इस भूमी का लेखा जोका रखने लगे इस वज़ा से कई जन जाती समुदाय जाती विवस्ता के दाहरे में आ गए तो चलिए आप जानते हैं क्रिशी विवस्ता में विस्तार के बारे में इस काल के क्रिशी के विकास की जानकारी हमें क्रिशी परासर ग्रंत जिसे 950 और 1100 इस्वी के बीच बंगाल छेतर में लिपिबत किया गया से मिलती है इस काल के लोगों को वर्षा का ग्यान, मौसम तथा वायू की दिशा का ग्यान हो चुका था क्रिश्को को खाद के महत्व जो धान के अत्यादिक उपच के लिए अनिवार है तथा चावल की खेती के लिए उप्युक्त विद्यों का ग्यान था क्रिशी प्राशर से पता चलता है कि किर्शकों को बीजा रोपन की अवधी भी ज्याद थी इस कारे के लिए बैशाक को सबसे उप्योगत माना गया किन्तु धान के रोपन के लिए मैं जुलाई को स्रेष्ट माना जाता था बीज रोपन के बाद धान की करग खेती को पाटने के लिए सीडी नुमा यंत्र का उप्योग किया जाता था गौपर्व के दोरान गौपूजन से वर्ष भर के लिए मवेशियों का अच्छा स्वास्त सुनिश्चित हो जाता था क्रिशी कारियों से जुड़े देवताओं में प्रजापती, सच्ची, इंद्र, मरूती तता वसुधा को विशेश स्थान दिया गया तो दोस्तों क्रिशी प्राश्चर गरंत से पता चलता है कि उस काल के किसानों को खेती की पूरी जानकारी हो चुकी थी और साथी साथ उनको ये भी पता था किस महीने में बीजार ओपन करना है और किस महीने में उसे पाटना है और खेती की सिचाई करने के लिए कुछ यंत्रों का भी इस्तमाल किया जाने लगा था भूमी अनुदान में भूमी के सभी आयमों का विस्तिरित विमडन उपलब्ध है जिन में भूमी की सता की माप तता अनाज की तौल दोनों का दर्च किया जाता था और धान की फसल के लिए ही इनका उपयोग होता था वार्चिक राजस्व आय को लिपी बद किया गया इस परकार राजजी के द्वारा राजस्व का विस्तिरित लिखा जोका रखा जा रहा था क्रिशी कारे और ग्रामिड बस्तिया ब्रंपुत्र तथा नदी घाटियों में केंद्रित थी नदी नालों के निरंतर उलेक से पता चलता है कि ग्रामिड बस्तिया नदीयस रोतों के आसपास ही स्थित थी नदीयों और इस्थान्य धाराओं के अलावा गाउं की सिमाओं को खेत, बांध, तलाब, व्रिक्ष, शरक तथा अन्य गाउं के द्वारा इंगित किया गया था निवास छेतर फल के व्रिक्षों से घिरे होते थे जिनके चारों और खेती होती थी जल को रोकने और खेती तक, खेतों तक पहुँचाने के लिए बांधों का निर्मान किया गया नौवी सदी के बाद धान की खेती पर आश्रित किसी क्रिशी बस्तियों का विस्तार हुआ जिनसे जनसंक्या वृद्धी को बढ़ावा दिया तो दोस्तों भूमे अनदानों, भूमे की मापतोल, अनाज, सभी का लेखा जुका रखा जाने लगा और साथी साथ राजस्यों का भी लेखा जुका रखा जाता था और क्रिशी की सुधा के लिए बस्तियों को नदियों के किनारे इस्थित किया जा रहा था जिससे खेती में सुविदा हो और नौवी सदी के आसपास क्रिशी बस्तियों में जो है विस्तार हुआ जिससे जनस्यंख्य विरिद्धी भी हुई राजस्थान में क्रिशी के विस्तार में सिचाई विवस्ता की मातपुड बोमिका थी तलाब और कूप कित्रिम सिचाई के परमुक सादन थे जहां पाने की सरवादिक कमी थी राजस्थान में परिशन वील का परियोग किया जाता था जिसके परियोग के विशय में विवाद है बारवी सिताबदी के बाद शाषको, कुलीन वर्ग तता व्यापारियों के द्वारा बड़ी संख्या में तलाब और कूप का निर्मान करा आया गया सिचाई के सादनों के विस्तार से वर्ष में दो फसलों को उपजाने में साहता मिली पश्चिम भारत के अबिलेखों में जो, बाजरे, चावल, गेहुं और दलहन के खेति का उल्लेख है एक तिलहन और कपास जैसे वाणिजिक फसलों की खेति भी बड़ोतरी में सिचाई के सादनों का महतुपूर्ण योगदान था जल संसादन की दिरिष्टी से नदियां और तलाव सरवादिक महतुपूर्ण थे तो दोस्तों, राजस्थान में सिचाई की सुविदा उपलब्द नहीं थी जिसकी वज़े से वहां तलाव कूप का इस्तमाल किया जाता था और राजस्थान में जो सबसे प्रमुक था वो था परशियन वील जिसके विशय में अभी तक विवाद है और बारवी सदी के बाद शाशकोग, कुलीनवर्ग और व्यपारियों ने सिचाई व्यवस्ता का परबंद करवाया और साथी साथ वालिजिक फसलों को भी पढ़ावा दिया तो दोस्तों ये परशियन वील है जिसके माध्यम से उस समय राजस्थान में सिचाई की जाती थी पूर्व मद्धिकालिन भारत के ध्यास में सामाजिक परिवर्थन का परमुक कारण ब्रामणों को दिया जाने वाला भूमी अनुदान था इस अनुदान को प्राप्त कर ब्रामणों का वर्चस्व ग्रामेड समुदायों पर स्थापित हो गया प्राप्त अनुदानों के अंतरगत आने वाले सवी संसाधनों पर इनका अईकादिकार स्थापित हो गया जिसने क्रिशकों के सोशन को बढ़ावा दिया इस काल के क्रिशी विस्तार का कारण परमुक रूप से क्रिशी के संबंद में उपयुक्त जानकारी से है क्रिशकों को रिदूओं का ग्यान था और शाषकों द्वारा खेती के लिए सिचाई विवस्ता का परबंद कराया गया जिसने के साथ हमारा ये टॉपिक भी समाप्त हुआ और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स टॉपिक में और इसे देखने के लिए आपका शुक्रिया